सो गाइस, क्या आपको भी कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है आपके android mobile में, आपको दिखाता है invalid input, आप कैंसिल करते हैं फिर ओके करते हैं, कुछ भी करें बार बार आपको ये शो होता है invalid input आपकी स्क्रीन पर आता रहता है। इसका सॉल्यूशन क्या है, परमानेंट सॉल्यूशन इसका मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तीन सॉल्यूशन मैं आप बताऊँगा, कोई भी आपका वर्क कर सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपके पास जो है किसी भी ब्रांड का, किसी भी कंपनी का सिम हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपको invalid input आ चुका है। मोस्टली प्रॉब्लम आती है सिम की वजह से। सो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके mobile में जो यहाँ पर एयरप्लेन मोड होगा उसको आपको जो है ऑन करना होगा। देख सकते हैं, इसको 10 सेकंड तक आपको ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद जैसे ही 10 सेकंड हो जाएंगे इसको आपको बंद कर देना है। उससे आपके नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और आपका invalid input जो आपको शो कर रहा था वो नहीं करेगा। Then उसके बाद आपको क्या करना है, आपके पास कोई भी कंपनी का mobile हो, आपको सिम निकालना है, mobile को बंद करके फिर से सिम को अच्छे से साफ़ कर लेना है, कॉटन से या पेट्रोल से, किसी से भी आप साफ़ करके फिर से डालकर चेक करें, आप देखेंगे invalid input आपको शो नहीं होगा। कई बार सिम ख़राब हो जाती है तो आपको प्रॉब्लम आती है, या फिर आप कोई न्यू सिम लेकर देख सकते हैं, या फिर उस सिम को दूसरे mobile में डालकर चेक कर सकते हैं। Then उसके बाद ये सब करने के बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है, स्क्रॉल करना है नीचे, ऐप्स में आना है, मैनेज ऐप्स में आना है। यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको शो ऑल ऐप्स पर क्लिक कर देना है। याद रखिए थ्री डॉट है ऊपर की तरफ, इस पर क्लिक करना है, शो ऑल ऐप्स है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको sim toolkit सर्च करना है। sim toolkit आ चुका है, इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा है नीचे क्लियर डेटा, इस पर क्लिक करिए और इसका क्लियर कैश कर दीजिए। sim toolkit का क्लियर कैश करना है। Then उसके बाद यहाँ पर फिर से आपको, आपको फोर स्टॉप देखने को मिल रहा है, इसको फोर स्टॉप कर लीजिए। उसके बाद अपने mobile को कर दीजिए बंद। आपको अपने mobile को बंद कर देना है या फिर रीस्टार्ट कर लेना है या रिबूट कर लेना है। जैसे आपको mobile ऑन होगा आप देखेंगे invalid input की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। Then उसके बाद फिर भी नहीं होती है तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, बैकअप एंड रिस्टोर। ये वो एप्लीकेशन है, इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको डायरेक्टली ओपन कर लीजिए। जैसे आप इसको ओपन कर लेंगे डायरेक्टली कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर ऊपर थ्री लाइंस देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक करिए। Then यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। स्क्रॉल करिए नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा शो सिस्टम ऐप्स, इसको अनेबल कर लीजिए। अनेबल करते ही जितनी भी एप्लीकेशन थी सभी आपको दिखाई दे जाएंगी। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है यहाँ पर sim toolkit. यहाँ पर मेरे mobile में मुझे शो नहीं कर रहा है, अगर आपको शो करे तो आपको sim toolkit को सर्च कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पर उसको सर्च करने के बाद क्लिक कर देना है। ऐसे क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप टेक टिक कर सकते हैं। आपको यहाँ पर sim toolkit को सिलेक्ट कर लेना है। मुझे यहाँ पर शो नहीं कर रही तो मैं अभी फ़िलहाल आपको करके दिखा देता हूँ जस्ट ऐसे ही। या जैसे मीट एप्लीकेशन है, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और इसका बैकअप पर क्लिक कर देता हूँ। नीचे जो बैकअप लिखा है, अब sim toolkit को सिलेक्ट करके बैकअप पर क्लिक करिएगा। देख सकते हैं इसका बैकअप होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे ये बैकअप कंप्लीट हो जाए आपको आना है यहाँ से बैक। अब आ जाना है अपने फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में आने के बाद अपने जो स्टोरेज है यहाँ पर आ जाइए और यहाँ पर आपको ऐप बैकअप रिस्टोर का फोल्डर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आर्चीव्ड है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको जो भी आपकी sim toolkit की एपीके थी वो देखने को मिल जाएगी। देन उस पर क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर अपडेट दिखाए तो अपडेट कर लीजिएगा, इंस्टॉल दिखाए तो इंस्टॉल कर लीजिएगा। जैसे आप sim toolkit को अपडेट कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, invalid input आपको शो नहीं होगा। आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं।